हाय मेरे प्यारे दोस्तों, makar sankranti आने वाली, तो आज मैं आपके लिए सुपर क्रंची और टेस्टी til gud chikki बनाएंगे, या फिर आप इसे पापड़ी भी कह सकते हैं। और इसे बनाने के लिए ना बेसिकली सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और इसको ठंड में खाने का अलग ही मज़ा होता है। चलिए शुरू करते हैं। तो ये til gud papdi बनाने के लिए सबसे पहले बोल में मैंने लिया है यहाँ पे गुड़, तो ये 300 ग्राम गुड़ है वज़न से, और उसके साथ ही मैंने यहाँ पे ली है तिल, जो कि वज़न से है 150 ग्राम। आप चाहें तो 200 ग्राम भी यूज़ कर सकते हैं, उसका सेम क्वांटिटी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि आज हम पापड़ी बनाने जा रहे हैं ना, इसलिए मैंने थोड़े कम तिल लिए, जितना मैंने गुड़ लिया उसके आधे तिल लिए। और साथ ही मैंने लिया यहाँ पे 1 टेबलस्पून घी। बस हमको ये तीन ही चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले पैन में हम तिल ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो गैस यहाँ पे मैंने लो मीडियम रखा है, इसमें मैंने डाल दिए सारे तिल और इसको हम रोस्ट करेंगे लो फ्लेम पर करीबन 3 से 4 मिनट के लिए, या फिर जब तक ये अच्छे से रोस्ट ना हो जाए, इसमें से हल्की खुशबू ना आने लगे। और जब ये हल्के से रोस्ट हो जाएंगे ना तो इसमें थोड़े से चटकने लगेंगे, मतलब क्रैकल होने लगेंगे, तो उतना हमको तिल को रोस्ट करना है। तिल को रोस्ट करने से पापड़ी हमारी बहुत ही अच्छी क्रंची बनेगी, पर इसको ओवर रोस्ट भी मत कीजिएगा वरना ये बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएंगे। तो इसको लगातार ऐसे लो फ्लेम पर चलाते रहिए। इसको करने में बस 4 ही मिनट लगते हैं लो फ्लेम पर। तो इसको लगातार भूनते जाइए। तो ये देखिए हमारा तिल एकदम अच्छे तरीके से भून गया और एकदम काफ़ी क्रंची लग रहा है। मैंने इसको टेस्ट भी करके देखा, तो इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे वापस से उसी बोल में और इसको साइड में रख देंगे और इसको ठंडा करेंगे। नेक्स्ट उसी पैन में मैं गरम कर रही हूँ 1 टेबलस्पून घी। जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे गुड़। और अब इस गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है, मतलब एकदम सिरप जैसा बनाना है। तो गैस का फ्लेम फ्रेंड्स लो ही रखिएगा, वरना क्या होगा अगर आप हाई फ्लेम में इसको जल्दी जल्दी मेल्ट करने के चक्कर में ये जल जाता है और अगर आपका गुड़ जल गया ना तो वो बहुत कड़वा हो जाएगा, बहुत उसका स्वाद अच्छा नहीं आएगा। तो इसको लगातार लो फ्लेम पे ही भूनते जाना है, मतलब इसको मेल्ट करते जाना है। इसे करने में करीबन 4 से 5 मिनट लग जाते हैं लो फ्लेम पर। इसको लगातार ऐसे मिक्स करते जाएंगे जैसे इसमें कोई भी लम्स ना रहे, इसका एकदम यूनिफॉर्म सिरप तैयार हो जाना चाहिए। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि गुड़ के कोई भी अभी डल्ले नहीं दिख रहे हैं, गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और अब इसमें थोड़ी थोड़ी झाग आने लगी है। तो पहला टिप फ्रेंड्स यहाँ पे ये आता है, जैसे ही झाग आ जाएगी इसको हमें पकाना है 2 से 3 और मिनट के लिए, तो ही वो कंसिस्टेंसी आ जाएगी, वो स्टेज आएगा जहाँ पे आपको तिल डालना है। वरना अगर आप जल्दी में डाल देंगे ना तो आपकी चिक्की बहुत चिपचिपी बनेगी। तो मैं आपको बताती हूँ कि किस स्टेज में आपको तिल डालना है। तो झाग आने के बाद मैंने इसको 2 और मिनट के लिए पकाया। इसको हम क्या करेंगे, इसका थोड़ा सा सिरप इस बोल में डालेंगे। इस बोल में मैंने पानी भर के रखा है, इसमें डाल के देखेंगे। ये देखिए जो सिरप है ना नीचे जाके बैठ जा रहा है और मैं आपको हाथ से उठा के दिखा रही हूँ, थोड़ा सा गोला हो रहा है, मतलब ये एक शेप फॉर्म हो रहा है, लेकिन ये अभी तक कड़क नहीं हुआ है, एकदम कड़क जैसे होना चाहिए ना चिक्की, वैसा कड़क नहीं हुआ है। तो इसको फिर से लगातार हम और पकाएंगे 2 से 3 मिनट के लिए।
इसको लो फ्लेम पर ही पकाएगा क्योंकि एक बार जब गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाता है ना तो उसको डार्क होने में समय नहीं लगता, इसलिए इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अब मैं वापस से गुड़ को चेक करती हूँ इस सिरप को, ये देखिए जब मैं इसको उठा रही हूँ ना तो एक लंबा सा ऐसे पतली सी स्ट्रिंग बनी है, मतलब इसको अगर आप तोड़ेंगे ना तो एकदम पतला सा थोड़ा सा आवाज़ आता है, हल्की सी वो आवाज़ आती है टूटने की, जैसे हल्का सा कांच टूटता है ना वैसा। वो स्टेज में जब आप आ जाएंगे ना तो मतलब वो परफेक्ट कंसिस्टेंसी और स्टेज है जहाँ पे आप अपने तिल डाल सकते हैं। तो इस स्टेज में अब मैं सारे अपने तिल डाल दूंगी और इसको ऐसे लगातार मिक्स करते जाएंगे। तो गुड़ इस वक्त काफ़ी गर्म है फ्रेंड्स, तो आप चाहें तो इस वक्त गैस का फ्लेम ऑफ कर सकते हैं और इस गर्म पैन में ही आप तिल को अच्छे से मिक्स करते जाइए। एक बस और मिनट के लिए इसको पकाना है, एक या दो मिनट के लिए, जैसे कि सारे तिल अच्छे से लिपट जाएं, अच्छे से कोट हो जाए इस गुड़ की चाशनी के साथ। तो इस वक्त आप देख सकते हैं कि गुड़ ज़्यादा है और तिल कम है। तो जैसे मैंने आपको बताया, क्योंकि हम आज पापड़ी बनाने जा रहे हैं ना फ्रेंड्स, तो पापड़ी के लिए क्या होता है ना, आपको जो बेस है ना वो ज़्यादा चाहिए, मतलब गुड़ शुगर जिसे भी आप बना रहे हैं वो आपको ज़्यादा डालना पड़ता है। और अगर आप चिक्की बनाने चाह रहे हैं तो आप सेम क्वांटिटी यूज़ कर सकते हैं, मतलब जितना गुड़ और उतना ही तिल यूज़ कर सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा मिक्स करते जाएंगे। तो तिल डालने के बाद इसको बस दो मिनट और ही पकाना है। और इस वक्त अगर आपको चाहिए तो आप इसमें इलायची पाउडर डाल सकते हैं फ्लेवरिंग के लिए, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ। और फिर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो नेक्स्ट यहाँ पे चकले में मैंने पहले से घी लगा के रखा है। अब इसका थोड़ा सा पोर्शन ले लेंगे। ये देखिए इतना सा पोर्शन मैंने लिया है, इसके ऊपर डाल दिया। और अब इसको क्या हल्का सा ना थोड़ा सूखने देंगे, पंखे की हवा में थोड़ा सा सूखने देंगे, वरना एकदम अगर आप गरम-गरम मिक्सचर में अगर आप बेलन चलाएंगे तो आपके बेलन में पूरे तिल चिपक जाएंगे। तो फ्रेंड्स इसको मैंने डाला और ये अपने आप थोड़ा सा फैल गया। ये देखिए काफ़ी गर्म होता है ना, अपने आप थोड़ा सा फैल गया। और अब आपको इंपॉर्टेंट चीज़ का ध्यान ये रखना है, इसको हल्का सा हवा में सूखने देना है बस एक से दो मिनट के लिए। जब ये थोड़ा सा ऊपर से सेट होना स्टार्ट हो जाएगा ना, फिर आपको बेलन में घी लगाना है और उसको बेलना स्टार्ट करना है। ये देखिए बेलन में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। फिर आप अपने चकले को घुमा घुमा के इसको बेल सकते हैं, जितना मोटा या पतला चाहिए। अगर आपको चिक्की भी बनानी है इसकी थोड़ा सा मोटा रख सकते हैं, या पतली जितनी पापड़ी आप बनाएंगे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रंची लगता है, मज़ा ही आ जाता है इसको खाने का। तो इसको मैं लगातार ऐसे बेलती जा रही हूँ जितना ये पतला बेल सकता है। तो देखा आपने, इसको ऐसे बेलते जाइए। और अगर आपको लगे तो आप इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा के इसके ऊपर बटर पेपर भी रख सकते हैं या फिर कोई पॉलीथिन रख सकते हैं, उसके ऊपर बेल सकते हैं, तो भी आपका प्रोसेस आसान हो जाएगा। तो मैंने इसको एकदम अच्छे से बेल लिया। ये देखिए कितनी पतली पापड़ी हमारी रेडी हो गई है। ये देखिए मैं आपको सब तरफ से दिखाती हूँ। ये इस वक्त अभी भी गर्म है तो इसको पूरा ठंडा होने का वेट करेंगे। जैसे ही ठंडी हो जाएगी ना इसमें से आसानी से निकल जाएगी। तो इसको मैं साइड में रख दूंगी पाँच मिनट के लिए।
तो ये देखिए ये ठंडा हो ही गया, लेकिन अभी भी एकदम हल्का सा गर्म है। तो इस वक्त इसके नीचे ऐसे खुरपी या फिर कोई भी धारी वाली ऐसे आप ले लीजिए जिससे आप डोसा बनाते हैं, और इसको ऐसे निकालेंगे। देखिए कितने आसानी से निकल गया। देखिए एकदम फटाक से निकल गया क्योंकि हमने इसके नीचे लगाया था घी, लेकिन ये अभी भी हल्का सा सॉफ्ट है। ये देखिए पापड़ी है लेकिन ये हल्की सी सॉफ्ट है। ये बाद में एकदम हवा में जब आप रखेंगे ना तो पूरी तरह से सूख जाएगी और एकदम सुपर क्रंची हो जाएगी। देखिए कितनी पतली पापड़ी बनी है, और क्योंकि ये पतली है ना इसलिए इस वक्त मोड़ रही है क्योंकि हल्की गर्म है। जब ठंडी हो जाएगी कम्प्लीटली तो एकदम अच्छे से पापड़ जैसी सेट हो जाएगी। तो इसी तरह से दूसरी पापड़ी भी तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले चकले में लगाएंगे थोड़ा सा घी, फिर इसका थोड़ा सा पोर्शन इसमें डाल देंगे, जितनी भी छोटी या बड़ी पापड़ी आपको बनानी है। और फिर इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे हवा में पहले एक मिनट के लिए, और फिर जब ये हल्का गर्म ही है इसके ऊपर हम लगा देंगे बेलन से, इसको बेलते जाएंगे जिसमें हमने पहले से घी लगा के रखा है, और इसको अच्छे से बेल लीजिए पतली पापड़ी बनाने के लिए। ये देखिए हमारी दूसरी पापड़ी भी रेडी, एकदम परफेक्ट शेप आया है इसका भी। और इसको भी अच्छे से ठंडा होने देंगे, और जब ये ठंडा पूरा ऑलमोस्ट हो ही जाएगा तो इसको इस तरह से खुरपी से निकाल देंगे। ये देखिए कितनी आसानी से निकल गया है। और इसको फिर से अभी रख देंगे सेट होने के लिए, ताकि ये पूरी तरह से जब ठंडा हो जाएगा तो फिर से अच्छे से सेट हो जाएगा। और इसी तरह से सारी पापड़ियाँ तैयार कर लेंगे। तो इसी प्रोसीजर से सारी पापड़ियाँ तैयार कर लेंगे। तो मैंने सारी पापड़ियाँ रेडी कर ली है। अब मैं आपको दिखाती हूँ प्लेट में। ये देखिए सारी तिल गुड़ की पापड़ियाँ रेडी हो गई है। ये देखिए मैं एक एक करके इसमें रखती जा रही हूँ, काफ़ी क्रंची हो गई है। तो सारे इसमें रख देंगे। अब मैं आपको इसका क्रंच भी सुनाती हूँ। ये देखिए कितनी कड़क बनी है। अब मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से इसके छोटे-छोटे पीसेस हो रहे हैं, आपको देख के ही पता चल रहा होगा कितनी सुपर क्रंची बनी है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है फ्रेंड्स। मैं आपको थोड़ी एक और तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी तो आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए, बहुत ही मज़े की बनती है। ठंड के मौसम में तो इसको बनाने का अलग ही मज़ा होता है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा गुड़ और तिल के साथ, बहुत ही आपके लिए ये हेल्दी है इस ठंड के मौसम में। तो I hope आपको आज की मेरी कोशिश पसंद आई। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए। Bye bye.